Welcome to Maharashtra Engineering Academy. आज के लेक्चर में स्टडी करेंगे फ्लो थ्रू पाइप में लॉस ऑफ हेड और loss of energy in the pipe. तो मोस्टली यहाँ पे एग्जाम में क्वेश्चन आता है loss of head in the pipe. तो यहाँ पे हेड लॉस के क्या क्या रीज़न है वो हमें स्टडी करना है। तो यहाँ पे मोस्टली आपके दो टाइप्स है हेड लॉस के, major loss and minor loss. तो मोस्टली एग्जाम में आपका एक न्यूमेरिकल आएगा, नहीं तो इसके इक्वेशन भी आते हैं लिखने के लिए, राइट डाउन the formula और state the major losses and minor losses. तो 100% आपका एक न्यूमेरिकल तो एग्जाम में आएगा ही आएगा, मेजर लॉस नहीं तो minor लॉस, नहीं तो दोनों का मिक्स न्यूमेरिकल आएगा, major loss and minor loss. तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग स्टडी करेंगे loss of head in pipe, major loss. देखिए मेजर लॉस यहाँ पे क्या होता है, तो major loss is due to friction in the pipe. देखिए क्या है, friction in the pipe, loss of head due to friction. Friction की वजह से जो लॉस होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, मेजर लॉस कहते हैं। देखिए यहाँ पे आपका पाइप है, यहाँ पे आपका लिक्विड फ्लो हो रहा है, लिक्विड नहीं तो वाटर जो कुछ भी रहेगा वो यहाँ पे फ्लो हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो सरफेस है पाइप का, यहाँ पे लिक्विड क्या है, फ्रिक्शन है, यहाँ पे फ्रिक्शन हो रहा है, यहाँ पे देखिए फ्रिक्शन हो रहा है लिक्विड का, और लिक्विड का जो लेयर है उसमें भी फ्रिक्शन हो रहा है। तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, loss is due to friction, loss due to friction. तो यहाँ पे आपके दो फार्मूलाज है, calculate the loss of head due to friction, और दोनों में से किसी भी एक के ऊपर आपका एक न्यूमेरिकल एग्जाम में आ सकता है। आपका फर्स्ट फार्मूला है darcy-weisbach equation. देखिए आपका फर्स्ट है Darcy Weisbach equation and next है आपका chezy formula. तो दोनों फार्मूले को आपको लिखना है। तो आपका फर्स्ट है Darcy Weisbach equation, loss of head due to friction, HF। HF मतलब फार्मूला है 4FL V square divide by 2GD। F मतलब coefficient of friction, L is equal to length of pipe in metre, D is equal diameter of pipe in metre, velocity of flowing fluid metre per second. सभी वैल्यू पुटअप करने के बाद आपको loss of head due to friction मिलेगा इन मीटर में। ये आपका हो गया Darcy formula. Then Chezy formula. देखिए velocity of the flowing fluid V is equal to C under root of MI। तो C आपका क्या है, चेजी कांस्टेंट, M आपका क्या है, हाइड्रोलिक मीन डेप्थ। क्या है, हाइड्रोलिक मीन डेप्थ। M का फॉर्मूला क्या है, A upon P। A मतलब cross sectional area of the pipe divide by the perimeter of the pipe. आपका पेरीमीटर सर्कुलर सेक्शन है, area pi by 4 d square और पेरीमीटर पाई इंटू डी। तो यहाँ पे आपका हाइड्रोलिक मीन डेप्थ आ रहा है d/4, आप डायरेक्टली भी d/4 लिख सकते हो। आई मतलब क्या, loss of head per unit length of the pipe. Then I is equal to HF upon L। HF मतलब loss of head due to friction, L is equal to length of the pipe. ये दोनों में से जो भी आपको डेटा दिया होगा उसका यूज करके आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करना है। तो मोस्टली जो न्यूमेरिकल एग्जाम में आता है Mechanical स्टूडेंट्स के लिए darcy-weisbach equation का, और civil स्टूडेंट के लिए दोनों भी न्यूमेरिकल एग्जाम में आ सकते हैं, मतलब darcy के ऊपर भी और chezy formula के ऊपर भी। तो एकदम सिंपल है, सबसे पहले इसे नोट डाउन कर लीजिए, then हम लोग नेक्स्ट minor losses देखेंगे।
Then next losses study करेंगे, minor losses in the pipe. देखिए major losses में आपका darcy weisbach equation है और chezy formula है। तो minor losses में यहाँ पे हम लोग स्टडी करेंगे loss of head due to sudden enlargement, sudden contraction, entrance, exit, then obstruction in the pipe, then various pipe fitting, then bend. तो एकदम सिंपल है, सिंपली यहाँ पे आपको फॉर्मूले आपको लर्न करना है और उन्हीं के बेस के ऊपर न्यूमेरिकल सॉल्व करना है। तो थ्योरी क्वेश्चन भी आ सकता है और न्यूमेरिकल भी यहाँ पे आ सकता है। Problem based on the minor losses. देखिए आगे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपको आगे आने वाले वीडियो के अपडेट्स चाहिए तो अपना जो टेलीग्राम चैनल है MAHARASHTRA Engineering Academy, उसे ज्वाइन कीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। उसी के साथ MSBTE का सिलेबस, MSBTE के क्वेश्चन पेपर एंड सोल्यूशन और fluidmechanics और hydraluics का फुल्ली रिकॉर्डेड कोर्स चाहिए तो अपना जो एप्लीकेशन है महाराष्ट्र ई एकेडमी, उसे ज्वाइन कीजिए, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। Then आगे स्टडी करेंगे तो minor losses, loss of head due to sudden enlargement. देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, आपका पाइप सडनली एनलार्ज हुआ है, मतलब यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपका डायमेंशन छोटा है, यहाँ पे डायमेंशन बड़ा है, मतलब loss of head due to sudden enlargement. बराबर पाइप फिटिंग में यहाँ पे डायमीटर आपका छोटा है, यहाँ पे डायमीटर आपका बड़ा है, तो सडन एनलार्जमेंट। तो यहाँ पे क्या करोगे, सबसे पहले आप एरिया फाइंड आउट करेंगे, then आपको डिस्चार्ज मालूम होगा, depending upon the area and discharge you have to find out the velocities. यहाँ पे देखिए आपका फार्मूला क्या बन रहा है, loss of head due to sudden enlargement H E is equal to V1 minus V2 square divide by 2g, V1 minus V2 उसका square divide by 2g। Then loss of head due to sudden contraction, contraction मतलब यहाँ पे क्या, यहाँ पे आपका डायमीटर रिड्यूस हुआ है। देखिए यहाँ पे फर्स्ट का डायमीटर बड़ा है, सेकंड का डायमीटर, सेकंड पाइप का डायमीटर छोटा है, तो loss of head due to sudden contraction. यहाँ पे आपके दो फार्मूला है, loss of head due to sudden contraction HC is equal to 0.5 V2 square divide by 2g। देखिए यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन कहाँ पे हुआ है, सेकंड पाइप में हुआ है, कहाँ पे हुआ, सेकंड पाइप में हुआ है। और यहाँ पे और एक आगे पाइप होता तो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन हुआ होता, तो यहाँ पे हम लोग 0.5 V3 square divide by 2g वो भी ले सकते थे। तो लेकिन यहाँ पे देखिए यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन कहाँ पे हुआ है, सेकंड पाइप में हुआ है, तो 0.5 V2 square divide by 2g। Then आपको CC दिया होगा, CC मतलब कोएफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, तो आपको ए वाला फार्मूला यूज करना है, V2 square divide by 2g 1 upon CC minus 1 उसका स्क्वायर। एनलार्जमेंट हो गया, कॉन्ट्रैक्शन हो गया। Then loss of head at entrance और इनलेट इन the pipe. देखिए यहाँ से आपका लिक्विड इन हो रहा है, तो यहाँ पे आपका HI 0.5 V square divide by 2g। तो यहाँ पे आपका डिस्चार्ज मालूम है, एरिया मालूम है, पाइप का वेलोसिटी फाइंड आउट कर सकते हैं फ्लोइंग फ्लूइड का। तो यहाँ पे HI is equal to मतलब इनलेट के लिए 0.5 V square divide by 2g। Same exit के लिए यहाँ पे आपका V square divide by 2g, यहाँ पे एग्जिट हो रहा है तो यहाँ पे V square divide by 2g। समझो यहाँ पे मैं एज्यूम करता हूँ यहाँ पे दो पाइप है, देखिए यहाँ पे सडनली एनलार्ज हुआ है, देखिए यहाँ पे सबसे पहले एंट्रेंस के लिए आएगा HI, 0.5, अगर दो पाइप है समझो, इसे नाम दिया फर्स्ट पाइप, ये हो गया आपका सेकंड पाइप। तो यहाँ पे क्या आएगा इनलेट के लिए HI 0.5 V1 square divide by 2g। यहाँ पे एग्जिट के लिए क्या आएगा V2 square divide by 2g। और एनलार्ज हुआ है तो यहाँ पे same formula V1 minus V2 उसका स्क्वायर डिवाइड बाय 2g। ये आपका हो गया आउटलेट के और एग्जिट के लिए V square divide by 2g। Then loss of head due to obstruction in the pipe, यहाँ पे बीच में ऑब्स्ट्रक्शन है पाइप में, यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक सर्कुलर प्लेट है, सर्कुलर प्लेट है, तो H OBS is equal to V square divide by 2g, capital A, capital A मतलब क्या एरिया ऑफ the pipe, और स्मॉल ए मतलब क्या area of this obstruction plate. Capital A मतलब क्या एरिया ऑफ पाइप, स्मॉल ए मतलब area of this obstructing plate. V square divide by 2g capital A divide by CC in the bracket capital A minus small a minus 1 उसका स्क्वायर। देखिए फार्मूला आपको यूज करना है, CC मतलब क्या coefficient of obstruction in the pipe. Then loss of head due to bend in pipe, देखिए यहाँ पे पाइप बेंड हुआ है, नहीं तो यहाँ पे आ सकता है loss of head due to pipe fitting, दोनों के लिए सेम फार्मूला है, loss of head due to pipe fitting और बेंड के लिए HB is equal to K V square divide by 2g। K मतलब क्या है कोएफिशिएंट ऑफ बेंड, यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ बेंड का आपको वैल्यू दिया होगा, यहाँ पे जो लिक्विड फ्लो हो रहा है उसका velocity K V square divide by 2g। तो पाइप फिटिंग आएगा तो यहाँ पे ऐसे लिख सकते हो एच पाइप फिटिंग, एच मतलब loss of head due to pipe fitting same K V square divide by 2g। तो के क्या आएगा यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ पाइप फिटिंग। तो ऐसे आपको major losses और minor losses के न्यूमेरिकल आपको सॉल्व करने हैं बाय यूजिंग this formula. एकदम सिंपल है, सिंपली आपको फार्मूला अप्लाई करना है और न्यूमेरिकल को सॉल्व करना है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, और वीडियो में कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। तो सभी फार्मूला आप नोट कर लीजिए।